नमस्कार, आप सभी दर्शकों का स्वागत है। पूरे देश में 2019 की चुनावी बिगुल बज चुकी है। अगर हम बात करें दक्षिण मध्य मुंबई की, तो यहाँ पर Rahul Shewale Shiv Sena BJP RPI party के गठबंधन से उम्मीदवार हैं। अगर हम कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार की बात करें तो एकनाथ गायकवाड़ जी यहाँ पे हैं। मौजूदा अगर यहाँ पे सांसद है तो राहुल शेवाले जी। अब देखना यह है कि 2019 के इस चुनाव में जनता किसे वापस चुनकर देती है। अगर हम एकनाथ गायकवाड़ की बात करें तो कांग्रेस पार्टी से वो पाँच साल यहाँ पर सांसद रह चुके हैं। मौजूदा सांसद की बात करें तो इस वक्त राहुल शेवाले जी है शिवसेना पार्टी से। जिस तरह महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी की गठबंधन हुई है, कहीं ना कहीं आम जनता, आम लीडर को एक सवाल पैदा होता है। इसी मुद्दे पर हम पंकज सुराना जी से बात करने जा रहे हैं, जो अणुशक्ति नगर विधानसभा के अध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी से। पंकज जी, CEN NEWS चैनल में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
अ, मैं जानना चाहूँगा, जिस तरह आपकी पार्टी ने गठबंधन की घोषणा की है, सेना बीजेपी की युति हो गई, आरपीआई पार्टी इसमें शामिल है, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह शिवसेना के पास वापस ये सीट गई है, किस तरह आप लोग काम करेंगे, किस तरह वापस इस कैंडिडेट को राहुल शेवाले जी को चुन कर देंगे?
देखिए, हम सभी भारतीय जनता पार्टी के सिद्धबद्ध कार्यकर्ता है और हमारा मकसद एक ही है, 2019 में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में इस देश में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में फिर भारत भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, इस दिशा में हम काम कर रहे हैं। और पार्टी के उच्च स्तरीय नेतृत्व ने जब तय किया है कि भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना मिलकर 2019 के लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र में मैदान में जाएगी, तो हमें पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का आदेश आया है। वो शिवसेना का उम्मीदवार नहीं है, हर एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता का उम्मीदवार है, युति का उम्मीदवार है। इसलिए हमारा मकसद शिवसेना भाजपा ये नहीं है, हमारा मकसद है महाराष्ट्र और देश में जिस प्रकार से एक तरफ मोदी जी जो देश से भ्रष्टाचार मिटाने की बात करते, एक तरफ मोदी जी देश से महंगाई मिटाने की बात करते, एक तरफ मोदी जी देश से आतंकवाद मिटाने की बात करते और दूसरी तरफ कांग्रेसी लोग देश से मोदी जी को हटाने की बात करते। इसलिए ये देश की मांग है कि 2019 में फिर एक बार इस देश में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी फिर इस देश के प्रधानमंत्री बने और भारत का डंका विश्व में बजे।
अ, मैं जानना चाहूँगा कि जिस तरह गठबंधन हुआ है, राहुल शेवाले जी को यहाँ पर नियुक्ति पत्र दिया गया है और वो यहाँ से वापस चुनाव लड़ रहे हैं, तो किस तरह की ज़मीनी स्तर पे आप लोग की भूमिका होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें वोट मिले, वापस चुनाव जीत के आए, क्योंकि अगर अलायंस है, दोनों पार्टी साथ में है, तो खासदार भी चुनकर आना जरूरी है।
देखिए, मध्य दक्षिण लोकसभा मतदार संघ, ये मतदार संघ पिछले 2014 में जब चुनाव हुए थे, हमारे युति के ही उम्मीदवार राहुल शेवाले जी की इस लोकसभा क्षेत्र में विजय हुई थी। आप इन पाँच सालों के अगर पहले नज़र दौड़ाओगे तो कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस युति के उम्मीदवार, यही उम्मीदवार जिनको आज कांग्रेस ने फिर उम्मीदवार बनाया, एकनाथ गायकवाड़ जी, ये 10 साल इस लोकसभा क्षेत्र में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं और 10 साल खासदार रहने के बाद भी मध्य दक्षिण विधान लोकसभा क्षेत्र का पिछड़ापन इन्होंने दूर नहीं किया। हमारे जो युति के खासदार है राहुल शेवाले जी, इन्होंने 2014 से लेकर 2019 समापन की ओर है। इन 2019 से पहले पहले आदरणीय शेवाले जी जो युति के उम्मीदवार है, उन्होंने पिछले पाँच साल तक इस लोकसभा क्षेत्र का कैसे विकास हो, इसके लिए तत्पर हमेशा वो लोकसभा हो, चाहे महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री जी से मिलकर इस लोकसभा क्षेत्र का विकास होना चाहिए, इस दिशा में काम करते आए हैं। और आप लोकसभा की अगर हाजिरी देखोगे, पूरे हिंदुस्तान में तीन ही लोकसभा के पार्लियामेंट मेंबर जो 100 परसेंट जिन्होंने हाजिरी दी है, उन तीन में से एक अपना लोकसभा का सांसद है, वो राहुल शेवाले है, जिसने लोकसभा में अधिक अधिक हाजिरी देकर इस लोकसभा क्षेत्र के प्रश्नों को लोकसभा में उठाया। इसलिए एक तरफ नौजवान उम्मीदवार है और दूसरी तरफ एक वरिष्ठ उम्मीदवार है। इसलिए इस लोकसभा क्षेत्र की ये मांग है कि युवा उम्मीदवार अगर चुनकर जाएगा और अनेक सालों तक जिन्होंने मुंबई महानगर पालिका में स्टैंडिंग कमेटी चेयरमैन इस नाते मुंबई महानगर पालिका का कई बार बजट बनाया है, तो उन्हें बहुत सारा एक्सपीरियंस है। इसलिए उनके ही हाथों में इस लोकसभा क्षेत्र का विकास होना तय है। और 2019 में जब कभी इस लोकसभा क्षेत्र का चुनाव संपन्न होगा और पताका लहरेगा तो भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना का उम्मीदवार ही इस लोकसभा क्षेत्र में विजयी होकर आएगा।
आपने कहा कि काफ़ी उन्होंने विकास किया है, तो एक दो विकास वाले काम गिना देंगे आप?
आप देख लीजिए, अभी ताज़ा उदाहरण है साइन कोलीवाड़ा में जो पासपोर्ट केंद्र उन्होंने बनाया, कई सालों से मांग थी, दस साल लगातार खासदार रहने के बाद गायकवाड़ जी सोए हुए थे। साइन कोलीवाड़ा में हमारे लिए, हमारे इस लोकसभा क्षेत्र के मतदाताओं का अगर पासपोर्ट बनाना है तो कहाँ कहाँ जाना पड़ता था, परेल, बांद्रा। अभी हमारे ही लोकसभा क्षेत्र में पासपोर्ट केंद्र का उन्होंने उद्घाटन किया। ऐसे अनेक प्रकल्प, जैसे मेट्रो मोनो का काम हमारे लोकसभा क्षेत्र में आया है, अनेक धारावी पुनर्विकास प्रकल्प उनके ही लोकसभा क्षेत्र में अनेक बार उन्होंने मुख्यमंत्री से भेंट की, पार्लियामेंट में विषय उठाया। तो राहुल शेवाले जी ने गए पाँच साल में हमारे लोकसभा क्षेत्र का विकास होना चाहिए, इस पर ही काम किया है। ना बल्कि खासदार एकनाथ गायकवाड़ जी लगातार दस साल जाति पाति पर चुनकर आने के बाद इस लोकसभा क्षेत्र को पिछड़ापन देने का काम एकनाथ गायकवाड़ जी ने किया है। उनकी पराजय होने के बाद जब से हमारे युति के खासदार चुनकर गए, इस लोकसभा क्षेत्र का विकास का प्रण उन्होंने लिया है और हमारे पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने हमें आदेश दिया है कि ना बल्कि आप उनको शिवसेना का उम्मीदवार समझे, हमको 2019 में नरेंद्र मोदी जी इस देश में प्रधानमंत्री चाहिए, इसलिए हर एक शिवसेना का उम्मीदवार या हमारा उम्मीदवार हम समझकर इस 2019 के चुनाव मैदान में जाने वाले हैं।
अच्छा, मैं जानना चाहूँगा, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि जिस तरह आप लोग की गठबंधन है सेना बीजेपी और आरपीआई की, आरपीआई के कार्यकर्ता और भारतीय जनता पार्टी के कुछ कार्यकर्ता शिवसेना के इस सांसद राहुल शेवाले से नाराज हैं, इस कुछ इस मुद्दे पर क्या कहना आपका?
देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं, ये कोई पारिवारिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी नहीं है, ना राष्ट्रवादी ए, ना हमारी आरपीआई है, ना शिवसेना है। अब राजनीतिक पार्टी में हम काम करते हैं, हमारे बीच मतभेद हो सकते हैं। आपको पता है, जैसे हम कारपोरेशन में सेना अलग लड़ी, भाजपा अलग लड़ी, हमारे मनभेद नहीं थे, मतभेद थे कुछ मुद्दों पर, हम अलग लड़े। उसके बाद महापौर की जब बात आई तो भारतीय जनता पार्टी ने आगे हाथ बढ़ाकर कहा कि शिवसेना को हम समर्थन देने के लिए तैयार हैं। इसलिए हमारा कोई कार्यकर्ता मन से मतभेद नहीं रखता है, मतों से मतभेद होगा, हम एक इस टेबल पर बैठकर जो मतभेद है उसको समाप्त करके, हमारा मकसद सिर्फ एक है, इस देश में फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना। इसलिए हम ऐसे सभी मतभेद भुलाकर भारतीय जनता पार्टी ने जो भी उम्मीदवार दिया है, शेवाले हो और मुंबई में और दो उम्मीदवार है शिवसेना के और भारतीय जनता पार्टी के तीन है, मुंबई की छः की छः सीट लोकसभा की हम चुनकर Delhi भेजेंगे, जिससे नरेंद्र मोदी जी के हाथों को मजबूती मिले और फिर एक बार इस देश का डंका दुनिया में बजना चाहिए। इसलिए हमें 2019 की मांग है कि इस देश में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ही फिर एक बार सरकार बने।
आ, सभी लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा राहुल शेवाले जी को वोट पड़े और वो वापस विजयी बन के आए?
मैं आपके चैनल के माध्यम से हमारे लोकसभा क्षेत्र के सभी मतदाताओं से अपील करना चाहता हूं कि एक तरफ आप नज़र दौड़ाओ, खासदार उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी का जो है 60 साल क्रॉस कर चुका है, और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना ने ऐसा उम्मीदवार दिया है जिसको लोकसभा में भी कहा गया कि स्मार्ट उम्मीदवार, स्मार्ट खासदार, तो वो चेहरों से नहीं, बातों से नहीं, अपने कर्तृत्व से स्मार्ट है। इसलिए ऐसे स्मार्ट उम्मीदवार को हमें फिर एक बार 2019 में लोकसभा में चुनकर भेजना है और ये मध्य दक्षिण लोकसभा क्षेत्र का जो आज़ादी के बाद से पिछड़ापन है उसको समाप्त करना है। गए पाँच साल इन्होंने विकास की गाड़ी को जो आगे बढ़ाई है वो गाड़ी रुकनी नहीं चाहिए। लगातार राहुल शेवाले जी के नेतृत्व में ये विकास की गाड़ी आगे और आगे बढ़ती जाए।
जी हाँ, तो देख लिया आपने कि पंकज सुराना जी का क्या कहना है। जिस तरह दक्षिण मध्य मुंबई में घमासान होने वाला है, कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट, शिवसेना बीजेपी गठबंधन के कैंडिडेट राहुल शेवाले जी हैं, एकनाथ गायकवाड़ जी हैं। अब देखना यह है कि जनता किसे वोट देती है और जनता किसे चुनती है। कैमरामैन आनंद गौड़ के साथ Raj Pandey, CEN News Mumbai.